हेलो गेमर्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे एंग्री गेमिंग चैनल पे। सो गेमर्स, फाइनली आपके भाई के पास ईवो एके को लेके, मतलब कि BLUE FLAME DRACO AK के सारे के सारे डिटेल्स आ चुके हैं। और आपको भी पता है कितना ज़्यादा कमेंट आ रहा था इस चीज़ के ऊपर, कब आएगा, कैसे आएगा, कहाँ पे आएगा। सो गाइस, लगातार दो दिन के मेहनत के बाद इसके ऊपर मेरे पास डिटेल्स आए और वो चीज़ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
लेकिन उससे पहले यहाँ पर हम देख लेते गाइस कि कौन भाई जीत चुका है 500 डायमंड। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो, आप लोगों के सामने मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ एंड यहाँ पर देखते हैं कि कौन सा भाई जीतता है। और यहाँ पर आप देखो, ये भाई जो यहाँ पर जीत चुका है 500 डायमंड। सो भाई मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, अगर आप वीडियो देख रहे हो तो फटाक से जाओ, डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, मुझे मैसेज कर दो, मैं आपको जो यहाँ पर 500 डायमंड दे दूंगा। एंड अगर आप भी गाइस यहाँ पर ऐसी 500 डायमंड जीतना चाहते हो हर वीडियो में, सो जाओ फटाक से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पहला step. And second step, video को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट करके शेयर कर देना। और ये तीन चीज करने के बाद आप लोग पार्टिसिपेट कर लोगे और कल के वीडियो में इसका रिजल्ट आएगा कि कल कौन जीतेगा 500 डायमंड। सो प्लीज वीडियो को शेयर करके सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो गाइस, और जरा लेट नहीं करते, जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। सो गेमर्स, आज का जो हमारा पहला नंबर अपडेट होने वाला है वो होने वाला है आप लोगों का ईवो एके के बारे में।
कैसा लगा मेरा मजाक?
गाइस ऐसे ही मजाक कर रहा था, ईवो एके के बारे में बोलूंगा, बस थोड़ा सा वेट कर लो। उससे पहले भी काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग अपडेट्स है जो आप लोगों को जानना चाहिए। सो गाइस, आज का जो हमारा सबसे पहला नंबर अपडेट होगा वो होगा नया ग्रैंड मास्टर।
अरे कहना क्या चाहते हो?
यार कहना क्या चाहता हूँ, कहना तो मैं ये चाहता हूँ कि गाइस आप लोगों को न्यू सीएस में, हाँ गाइस सीएस मतलब क्लैश स्क्वाड में आपको रैंक में ग्रैंड मास्टर देखने को मिलने वाला है। हाँ गाइस, जैसे रैंक पे आप ग्रैंड मास्टर देख रहे हो, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर ग्रैंड मास्टर भी देखने को मिल जाएगा सीएस पे। और यहाँ पर जो आप लोग ग्लोबली भी जा सकते हो। हाँ गाइस, जैसे रैंक पे ग्लोबल होता है, रीजन होता है, बिल्कुल वैसे ही रीजन एंड ग्लोबल भी आप लोगों को सीएस में देखने को मिल जाएगा। सो सीएस के जितने सारे फैन हैं उनके करियर बनाने का टाइम आ चुका है। और सीएस में अगर आपके पास अच्छे स्क्वाड है सो आप लोगों का टाइम आने वाला है। सीएस में बहुत सारे टूर्नामेंट भी आ रहे हैं। हाँ गाइस, आपको बता दूं सीएस में नया टूर्नामेंट आ रहा है, इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे। लेकिन अभी बस ये जान लो कि आप लोगों का लाइफ बनाने का टाइम आ रहा है। सीएस का भी ग्रैंड मास्टर आने वाला है, ग्लोबल आने वाला है, रीजन आने वाला है। यहाँ पर आप उसका सारा चीज देख सकते हो। सो गेमर्स, आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट अपडेट की ओर।
एंड गेमर्स, हमारा जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है वो free fire का बिगेस्ट अपडेट में से एक है। बिगेस्ट अपडेट में से नहीं, बिगेस्ट अपडेट है। और ऐसा अपडेट मैं आपको दिखाने वाला हूं ना, उसको देख के आप सोच में रह जाओगे कि क्या कर रहा है गरेना। और गाइस जब मैंने देखा ना, मैं खुद भरोसा नहीं कर पा रहा कि ऐसा भी कुछ आने वाला है, लेकिन गाइस वो सच है। एंड वो चीज क्या है सबसे पहले मैं बता रहा हूँ, सो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। सो यहाँ पर एक आर्टिकल देख सकते हो गाइस, ये आर्टिकल मेरा नहीं है, ये ऑफिशियल आर्टिकल है, बिल्कुल ऐसा ही होने वाला है। देखो सबसे पहला चेंज होगा ओबी अपडेट के बाद रिवाइवल पॉइंट्स पे, जहां पे आप अपने दोस्त को रिवाइव करते हो, जो बहुत सारे भाई को अच्छा लगता है, बहुत भाई को बुरा लगता है। बेसिकली मुझे अच्छा लगता है गाइस, क्योंकि लास्ट में बहुत सारे बंदे होते हैं, इसमें फाइट करने में मजा आता है। लेकिन जो भी स्पोर्ट्स प्लेयर है, जो रैंक पे प्रैक्टिस करते हैं ज्यादा किल करने का, वो लोग इसमें थोड़ा सा दिक्कत आ रहा था। तो यहाँ पर रिवाइवल पॉइंट पे क्या चेंज हो रहा है, बेसिकली रिवाइवल पॉइंट हटेगा नहीं, आप रिवाइव कर सकते हो, लेकिन रिवाइवल जो आप लोगों का टाइम लेता है, पहले 14 सेकंड लेता था, 10 सेकंड लेता था, अभी वो लेगा 33 सेकंड। मतलब सोच सकते हो एक जोन खत्म हो जाएगा ऐसे सेकंड, 33 सेकंड लेगा। और यहाँ पर क्या लेगा, रिवाइवल पॉइंट कूल डाउन, मतलब कि गाइस आप लोगों का रिवाइवल पॉइंट पहले कूल डाउन होता था 150 सेकंड में, और अभी वो कूल डाउन होगा गाइस 180 सेकंड में। एंड रिवाइवल पॉइंट गेम में बहुत जगह पे होता है, 9-10 जगह पे होता है, लेकिन गाइस अभी वो 7 8 6 ये तीन जगह, तीन ही होगा, 6 जगह 7 जगह 8 जगह के अंदर ही रिवाइवल पॉइंट होगा, बहुत कम हो जाएगा रिवाइवल पॉइंट। तो सबसे बड़ा अपडेट तो ये रिवाइवल पॉइंट पे होने वाला है। तो सोच सकते हो कितना है। मैं एक और आर्टिकल आपको दिखाना चाहता हूँ, जो न्यू एक चीज आने वाला है, जो है आप लोगों का नाम न्यू ग्रेनेड, या फिर उसका बोल सकते हो आइस ग्रेनेड। हाँ गाइस, आइस ग्रेनेड अलग ग्रेनेड है गाइस, ये ग्रेनेड से कंपेयर मत करो। आइस ग्रेनेड का जैसा अभी तक कोई ग्रेनेड आया नहीं है। ये काम क्या करते हैं बेसिकली, जब भी आप किसी एनिमी को डैमेज दोगे, सोच लो आपने सामने ग्रेनेड मारा, उसको लगा 45 का डैमेज, वो तो 45 डैमेज एक साथ दे गई और वीएसएस की तरह थोड़ा थोड़ा करके 5-5 करके डैमेज देता रहेगा। हाँ गाइस, यहाँ पर आप वही पढ़ सकते हो अच्छे से, मैं आपको समझा दे रहा हूँ। आइस ग्रेनेड बेसिकली यही काम करेगा, आप लोगों को तो पहले डैमेज देगा ही, उसके साथ साथ वो जो है आपको धीरे धीरे करके डैमेज देता रहेगा। और उसका जो रेडियस होगा गाइस, जो जहां तक दूर तक वो डैमेज देगा वो होगा 5 मीटर्स। एंड यहाँ पर एक और बनाएगा आइस फ्रोस्ट रेडियस, मतलब कि जहां तक वो रेडियस होगा उस पे जो है आप लोगों का बेस ड्यूरेशन भी कम होने वाला है। अगर आपने जहां पे ग्रेनेड मारा, सामने एक स्क्वाड है, उसका जो है 10% मूवमेंट स्पीड कम हो जाएगा, 20% रेट ऑफ फायर कम हो जाएगा। वो जो रेडियस बनाएगा यहाँ पर आपका जो ग्रेनेड फूटने के बाद एक गोल सा एक रेडियस बनाएगा, वहां पे अगर एनिमी होता है यहाँ पे उसका 10% मूवमेंट स्पीड माइनस होगा, 20% रेट ऑफ फायर माइनस होगा। गिरने कर क्या रहे हैं, और यहाँ पर देख सकते हो उसका जो है 5-10 करके डैमेज गिरता रहेगा हर सेकेंड, ठीक है। तो ये चीज बहुत खतरनाक है। एंड एक और बात, और जो रेडियस बनाएगा वो, अगर उसमें आपका टीममेट भी है, आपके टीममेट के ऊपर भी वो इफेक्ट होने वाला है। सो ये आने वाला है आइस ग्रेनेड। और रिवाइवल पॉइंट को लेकर मैंने अपडेट बता दिया। ये free fire ने अभी तक किसी को नहीं बताया था, शायद बड़े बड़े यूट्यूबर को बताया होगा, मेरे पास आया गाइस, मैंने आपको बता दिया। प्लीज नीचे कमेंट में जरूर बताना अगर आपको ये चीज आज पहली बार लगा और आप लोगों को अगर ये अपडेट पसंद आया।
सो प्लीज लाइक कर देना, बहुत मेहनत से लेके आया था। सो गेमर्स अभी हम आगे बढ़ते हैं हमारे आज के लास्ट नंबर अपडेट की ओर। एंड गेमर्स हमारा जो आज का लास्ट नंबर अपडेट होने वाला है वो होने वाला है BLUE FLAME DRACO AK के बारे में। आप सबने बहुत ज़्यादा इंतजार कर लिया और मैं भी इंतजार कर रहा था आपको बताने के लिए। सो फाइनली ईवो एके के बारे में कुछ बोलना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक छोटा सा क्लिप दिखा देता हूं जहां पे मैंने दो तीन हफ्ते पहले न्यू जो आप लोगों का एम वन एट सेवन आया कुछ ही दिनों के अंदर, उसको लेके मैंने प्रिडिक्शन किया था कि देखो गाइस आप लोगों को जून महीने में देखने को मिलेगा एम वन एट सेवन। मैं उसका एक छोटा सा क्लिप दिखा देना चाहता हूँ। सो आप लोग चलिए वो क्लिप देखिए।
न्यू एम वन एट सेवन की स्किन कहाँ पे आएगा। हाँ सो गाइस एम वन एट सेवन स्किन जो है आप लोगों को लेजेंडरी रॉयल पे देखने को मिलेगा, जैसा कि मैंने पहले बोला था। लेकिन आपको जैसा पता है कि F F W S event start हो चुका है, तो शायद आपको इस महीने जो है देखने को नहीं मिलेगा एम वन एट सेवन। हाँ गाइस इस महीने में देखने को नहीं मिलेगा, नेक्स्ट महीने के फर्स्ट वीक में या सेकेंड वीक के अंदर आप लोगों को एम वन एट सेवन वो भी लेजेंडरी रॉयल पे देखने को मिल जाएगा।
सो गेमर्स यहाँ पर जो आप लोगों ने क्लिप देखा, यहाँ पर देखो मैंने साफ साफ बताया जून महीने में आएगा और वही प्रिडिक्शन यहाँ पर सही हुआ। एंड एक के बारे में भी मैं प्रिडिक्शन करने वाला हूँ, आई होप ये भी सही होगा। इस मैंने बहुत दिन पहले आप लोगों की चैट दिखाया था जहां पे मुझे बताया गया था यहाँ पर यहाँ पर आप लोगों का जो ड्रैगो एक है वो जल्दी रिटर्न होगा, और मैं भी आपको वही बता रहा हूँ ईवो एक के जल्दी रिटर्न होगा और वो रिटर्न होगा गाइस आपका फेडेड व्हील में, जहां पे पहले रिटर्न हुआ था वहीं पे ईवो एक के फिर से रिटर्न होगा। बाहर के ऑलमोस्ट सारे सर्वर में एक ही रिटर्न हो चुका है और मुझे जहां तक लगता है रैम्पेज इतना इवेंट खत्म होते होते या फिर रैम्पेज इवेंट के लास्ट टाइम पे आपको यहाँ पर ड्रैगो एक देखने को मिल जाएगा, मतलब कि आपका BLUE FLAME DRACO AK. सो प्लीज अभी डायमंड बचा के रखो, बहुत जल्दी आने वाला है फेडेड व्हील में और शायद यही महीने में लास्ट टाइम पे आपको देखने को मिल जाएगा। सो गेमर्स आई होप आपको वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर लेना, चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब कर लेना। एंड आज के लिए बस इतना ही, मिलता है हमारे नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए bye bye gamers, take care.